पिछले एक महीने में चालीस लाख करोड़ का नुकसान हो चुका है इन्वेस्टर्स को स्टॉक मार्केट में। और अब सवाल उठता है ये मंदी आगे भी जारी रहेगी कि नहीं रहेगी, उस पर भी बात करते हैं। अभी अगर आप देखो एक महीने में सेंसेक्स गिरा है पैंसठ सौ पॉइंट, निफ्टी गिरा है इक्कीस सौ पॉइंट, सिर्फ एक महीने की बात कर रहा हूं। क्या कारण है भैया इतनी बड़ी गिरावट का? कई कारण है कि एक नहीं है, मल्टीपल कारण है, सारे डिटेल में एकदम समझाता हूं आपको। पिछले एक महीने में चालीस लाख करोड़ का नुकसान हो चुका है इन्वेस्टर्स को स्टॉक मार्केट में। आज स्टॉक मार्केट का ये जो Crash हुआ है इसका थोड़ा डिटेल डिटेल एनालिसिस करते हैं, ये क्यों हुआ, ये कब तक जा सकता है, क्या क्या रीजंस हैं, थोड़ा पास्ट रिकॉर्ड के बारे में बात करेंगे। जो लोग डर रहे हैं, घबरा रहे हैं, उनको रियलिटी समझ में आएगी कि आपको घबराना चाहिए कि नहीं चाहिए, डरना चाहिए कि नहीं चाहिए। या जो लोग नए इन्वेस्टर्स हैं और पैसा डालने का सोच रहे हैं और इन्वेस्ट करने का सोच रहे हैं, उनके लिए भी सही समय कौन सा होगा, अभी है ये थोड़ा टाइम वेट करना है, ये सारी चीजें आज हम समझेंगे। देखो हुआ क्या है, जैसे मैंने कहा कि चालीस लाख करोड़ का नुकसान सिर्फ एक महीने में हुआ है, पिछले एक महीने में। सत्ताईस सितंबर से पच्चीस अक्टूबर का ये डेट के बीच की मैं बात कर रहा हूं। अभी अगर आप देखो एक महीने में सेंसेक्स गिरा है पैंसठ सौ पॉइंट, निफ्टी गिरा है इक्कीस सौ पॉइंट, सिर्फ एक महीने की बात कर रहा हूं। अच्छा, और अगर सेक्टर वाइज अगर आप देखोगे, बैंक निफ्टी के अलावा मिड कैप हंड्रेड देखोगे नौ परसेंट गिरा है, स्मॉल कैप हंड्रेड आठ परसेंट, ऑटो इंडेक्स आप देखोगे चौदह परसेंट गिरा है, कैपिटल गुड्स देखोगे तेरह परसेंट गिरा है, एफ एम सी जी भी ग्यारह परसेंट गिरा है, फाइनेंस हो, I T हो, फार्मा हो, मेटल हो, सबके सब गिरे हैं पिछले एक महीने में। आते हैं इसके एनालिसिस पर डिटेल में। देखो मोटा मोटी एक चीज पहले ये समझो कि मंदी का खौफ और नुकसान ये कितना जायज है। मार्केट में ना करेक्शन एक नॉर्मल चीज है, आता रहता है, समय समय पे आता रहता है। करेक्शन मतलब डाउन होना, गिरना। लेकिन रिटेल इन्वेस्टर्स और एच एन आई जो होते हैं इसका नुकसान उनको सबसे ज्यादा होता है। जो बड़े बड़े इंस्टीट्यूशनल्स हैं उनका उनको उतना ज्यादा फर्क नहीं पड़ता, लेकिन इनको ज्यादा फर्क पड़ता है क्योंकि इनका कैपिटल कंपेरेटिवली कम होता है। अच्छा, छोटे निवेशक का ज्यादा इनको नुकसान देखने को मिलता है। अच्छा, एक चीज समझना, चार जून दो हज़ार चौबीस में मार्केट छह परसेंट गिरा था, इलेक्शन वाले दिन की बात कर रहा हूं। उस टाइम पे इन्वेस्टर्स को इकतीस लाख करोड़ का नुकसान हुआ था। और ऐसा ही एक डेटा तेईस मार्च दो हज़ार बीस कोविड के टाइम पे, उस वक्त निफ्टी तेरह परसेंट गिरा था, लेकिन उस वक्त का जो नुकसान था चौदह लाख करोड़ लोगों ने गंवाए थे। अब यहां पे आप एक चीज पूछ सकते हो कि इकतीस लाख करोड़ का नुकसान हुआ था सिर्फ छह परसेंट गिरने पर, और मतलब अभी की बात कर रहा हूं, ये अभी हुआ है, और कोविड के टाइम पे तेरह परसेंट गिर गया था एक दिन में और सिर्फ चौदह लाख करोड़ का नुकसान हुआ था। ये कैसे भैया? सर उस टाइम पे कैपिटल भी इन्वेस्टेड तो स्टॉक मार्केट में कम थे ना, वैल्यूएशन भी मार्केट का कम था ना, और अभी ज्यादा हुआ है, इसीलिए गिरा सिर्फ छह ही परसेंट है, लेकिन नुकसान इकतीस लाख करोड़ चला गया है। और पिछले एक महीने में तो इकतालीस लाख करोड़ जैसा मैंने बताया। और अब सवाल उठता है ये मंदी आगे भी जारी रहेगी कि नहीं रहेगी, उस पर भी बात करते हैं। अच्छा, एक चीज समझना कि ये इस साल का सबसे बड़ा फॉल है, सबसे ज्यादा बड़ा गिरावट है। इस टाइम पे अगर आप मिड कैप स्मॉल कैप को देखोगे तो लगभग पचास परसेंट तक नीचे गिर गए हैं।
अभी ये निफ्टी डिफेंस इंडेक्स जो कि एक सुपर सुपरस्टार इंडेक्स काफ़ी समय से बना हुआ था, हमेशा ग्रोथ की तरफ हाई पे हाई बनाया जा रहा है, भैया वो भी गिरे हुए हैं पच्चीस परसेंट तक। इस समय माहौल इतना ज़्यादा खराब हो चुका है। सवाल उठता है अब क्या कारण है भैया इतनी बड़ी गिरावट का? कोविड के बाद इतनी बड़ी गिरावट जो आई है इसका कारण क्या है? कई कारण है कि एक नहीं है, मल्टीपल कारण है, सारे डिटेल में एकदम समझाता हूं आपको। पहली चीज तो देखो एफ I I selling है। एफ I I क्या होता है? फॉरेन इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर्स, जो बाहर के विदेशी बड़े बड़े इन्वेस्टर्स होते हैं, बड़ी बड़ी कंपनियां विदेशियां होती हैं, वो हमारे भारतीय स्टॉक मार्केट में अच्छा खासा फंड स्टॉक इन्वेस्ट करके रखती है। कितना है ये फंड है लगभग, मैंने लिख रखा है, देखो इंडिया का जो स्टॉक मार्केट का वैल्यूएशन है, मतलब कितना पैसा स्टॉक मार्केट में होता है, वो लगभग पांच सौ पचास लाख करोड़ लगभग है। उसमें से अठारह परसेंट एफ I I का पैसा यहां पे लगा हुआ है, यानी कि मोटा मोटी अगर आप देखो तो सौ लाख करोड़ विदेशी इन्वेस्टर्स का पैसा भारतीय स्टॉक मार्केट में लगा हुआ है। और पिछले एक महीने में इन्होंने एक लाख करोड़ बेचे हैं, यानी कि निकाले हैं पिछले सिर्फ एक महीने में, और ये बिकवाली पिछले एक साल से चल रही है। तो जाहिर सी बात है इतना बड़ा फंड अट्ठारह परसेंट वो होल्ड कर रहे हैं, बेचेंगे तो उसका असर तो मार्केट पर दिखेगा ही दिखेगा, फॉल तो आएगा ही आएगा। तो ये तो एक रीजन है। अच्छा, इसके पीछे भी एक चीज आप पूछ सकते हो, ये बिकवाली क्यों चल रही है, क्यों ये फॉरेन इन्वेस्टर्स बेच रहे हैं? एक बड़ा रीजन इसका यह भी है कि अभी नवंबर पांच नवंबर को यू एस में इलेक्शन होने वाला है, पांच नवंबर दो हज़ार चौबीस। और यू एस आपको पता है कि एक ऐसा देश है जिसका इंपैक्ट लगभग सभी देशों के स्टॉक मार्केट पे होता है, और इंडिया पे तो सबसे ज्यादा होता है, सीधा असर इसका होता है। तो यू एस इलेक्शन क्लियर ना होने की वजह से, इलेक्शन आपको पता है हमारे देश में भी जब इलेक्शन हो रहा था तो स्टॉक मार्केट ऊपर नीचे अपने सांसें फुला रहा था कि बताना कौन गवर्नमेंट आ जाए, कौन सरकार आ जाए, खराब सरकार आ गई तो भैया बिजनेस वैसे ही खराब होगा, देश की इकोनॉमी डाउन होगी तो उसका स्टे share market पर भी असर होगा, अच्छी सरकार आ गई तो शेयर मार्केट बढ़ेगा। तो ऐसा ही हर देश में होता है। तो यू एस में भी किस तरह की सरकार आएगी, अभी एक कंफ्यूजन का माहौल है, एक डर का माहौल है, लोग कंफ्यूज हैं, इन्वेस्टर्स कंफ्यूज हैं कि क्या होगा कैसे होगा, इसकी वजह से भी एक बड़ी बिकवाली होती है। दूसरा, इससे भी ज्यादा इंपॉर्टेंट रीजन यह है कि हर इन्वेस्टर्स को प्रॉफिट बुकिंग का अपना एक मौका चाहिए होता है। इन्वेस्ट क्यों करता है आदमी? प्रॉफिट बुक करने के लिए ना। तो ये समय प्रॉफिट बुकिंग का भी होता है। एफ I I इस समय प्रॉफिट बुक कर रही है। क्यों प्रॉफिट बुक कर रही है, कैसे बुक कर रही है? सर देखो, इंडियन स्टॉक मार्केट अपने टा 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 हवाई जहाज के रॉकेट पे आगे बढ़े जा रहा था। तो आदमी प्रॉफिट बुक कब करता है? जब स्टॉक उसका ऊपर बढ़ रहा है, उसको फायदा मिल रहा है, उसको प्रॉफिट मिल रहा है, तो वो पैसा निकालता है। लेकिन दिक्कत यह है कि ये इतना बड़ा पैसा है उनका, उनके निकालते ही मार्केट डाउन हो जाता है। ठीक है, तो प्रॉफिट बुक करना हर किसी का हक है भैया, वो भी प्रॉफिट बुक कर रहे हैं तो, लेकिन वो जब प्रॉफिट बुक करेंगे, वो जब पैसा निकालेंगे, वो जब बेचेंगे, तो हमारा स्टॉक मार्केट गिरता है। ठीक, एक ये बड़ी वजह है। उसके बाद एक बड़ी वजह यह भी है कि रिजल्ट जो आया है, अक्टूबर है, ये चौथा क्वार्टर है, तो अक्टूबर के महीने में रिजल्ट आती है लिस्टेड कंपनियों के। अच्छा, इस महीने जो रिजल्ट आया है अक्टूबर में, खराब रिजल्ट आए हैं। अब जैसे बजाज ऑटो का देखोगे, नेस्ले जैसी बड़ी बड़ी दिग्गज कंपनियों के रिजल्ट खराब आए हैं। अब जब रिजल्ट खराब आए हैं तो इन्वेस्टर्स भैया पैसा निकालेंगे, बेचेंगे, तो इसकी वजह से मार्केट डाउन होता है। आप देखोगे R I L, Kotak Mahindra bank, Tata consumer जैसी बड़ी बड़ी कंपनियां का भी रिजल्ट खराब आया, तो इसका असर तो होगा मार्केट पर, ये बड़ी वजह है गिरने की। अच्छा, इसके अलावा और क्या है सर? वैल्यूएशन इन मार्केट। काफी दिनों से क्या चल रहा था, स्मॉल कैप और मिड कैप के जो शेयर थे वो अपने पीक पर थे, वो इतने पीक पर थे कई सारे सौ के पी ई तक चले गए थे। तो मार्केट में जो इन्वेस्टर्स, समझदार इन्वेस्टर्स या एक्सपर्ट आप कहो, वो पहले ही समझ रहे थे और न्यूज़ में कई बार आपने सुना भी होगा कि इनका अब करेक्शन आने का समय आ गया है, क्योंकि ये अपने पीक पर जा चुके हैं भैया, तो करेक्शन आएगा और करेक्शन आया भी, लेकिन करेक्शन कुछ ज़्यादा बड़ा आया है भैया, पचास पचास परसेंट तक ये स्मॉल कैप्स गिर गए हैं। और जब करेक्शन इतना बड़ा है तो म्यूचुअल फंड के फंड मैनेजर्स भी अभी थोड़ा नज़रअंदाज कर रहे हैं वहां पर इन्वेस्ट करने से, तो इस वजह से एक, एक बड़ा वजह ये भी है। अब सवाल उठता है, अच्छा एक और चीज़ है, fear in retail and H N I investors. जब ये सारा माहौल, जब ये सब चीज़ें चल रही होती है, लगातार गिरावट चल रहा होता है, तो रिटेल इन्वेस्टर और एच एन आई इन्वेस्टर्स ये घबराते हैं, ये डरेंगे कि अब क्या हो रहा है। और वैसे भी एक चीज़ आप समझना, कोविड के बाद, कोविड के पहले, कोविड तक शायद ये मार्च दो हज़ार बीस का डेटा है कि लगभग चार करोड़ के आसपास डीमैट अकाउंट थे, और आज के समय में डीमैट अकाउंट सोलह करोड़ पार कर चुका है, यानी कि बारह करोड़ जो नए डीमैट अकाउंट खुले हैं। हालांकि इसमें से कई सारे ऐसे भी हैं डुप्लीकेट डीमैट अकाउंट होंगे। डुप्लीकेट का मतलब, अब जैसे मैं हूं, मैं चार चार डीमैट अकाउंट होल्ड करता हूं, ऐसे बहुत सारे लोग चार पांच तीन डीमैट अकाउंट होल्ड करते हैं, लेकिन मोटा मोटी अगर हम कहें तो बारह करोड़ जो नए डीमैट अकाउंट खुले हैं, नए जो लोग हैं, इन्होंने मंदी अब तक नहीं देखी थी, इन्होंने गिरावट अब तक नहीं देखी थी। ये गिरावट पहली बार इतना बड़ा गिरावट के देख रहे हैं कोविड के बाद, तो घबराना तय है भैया, तो डर लगना तय है। और जब किसी का भी पैसा नीचे की तरफ जाता हुआ दिखता है तो वो कहता है निकालो भैया, थोड़ा कम में ही है, लॉस हो रहा है लेकिन निकालो और ना गिरना चाहिए। तो ये भी एक बड़ी वजह होती है। अब इस साल क्या हुआ था कि ये चार जून को जो इलेक्शन वाला टाइम था, बड़ी गिरावट तो देखने को मिली थी, लेकिन उसके कुछ टाइम बाद ही मार्केट संभल गया था अपना, फिर ऊपर की तरफ जाने लग गया। अक्टूबर महीने में पच्चीस हज़ार सात सौ अट्ठासी था और आज चौबीस हज़ार एक सौ अस्सी पर क्लोज हुआ है, यानी कि एक महीने में six point two two percent गिरा है। और वहीं सेंसेक्स पर भी आप देखोगे तो लगभग छह परसेंट के आसपास गिरावट सेंसेक्स में भी है। अब इस सब इससे यह भी हो रहा है कि ये एक ट्रेंड हमारे को हमारे को दिख रहा है डाउन ट्रेंड की तरफ लगातार जो ये गिरावट बन रही है। आप अगर प्राइस एक्शन देखोगे आपको थोड़ा सा डाउन ट्रेंड यहां पर बनता हुआ दिखेगा, और इस डाउन ट्रेंड की वजह से जब डाउन ट्रेंड बन गया तो यह डाउन ट्रेंड कब तक चलेगा ये पता नहीं। ये पता करने के लिए आप प्राइस एक्शन का सहारा ले सकते हो, ऑप्शन चेन देख सकते हो, मूविंग एवरेज देख सकते हो। जो मेरी एनालिसिस कहती है कि चौबीस हज़ार एक स्ट्रांग सपोर्ट एरिया है, मतलब चौबीस हज़ार को जब टच करेगा मार्केट तो वहां से थोड़ा ऊपर आने का फिर से उम्मीद है।
और अगर आप प्राइस एक्शन को छोड़ दो, आप मूविंग एक्शन को छोड़ दो, आप ऑप्शन चेन को छोड़ दो, तो वैसे अगर आप साइकोलॉजी समझोगे तो ये नवंबर में इलेक्शन होगा, तो नवंबर में इलेक्शन के बाद रियलिटी आएगी सामने, उसके बाद फरवरी में हमारे देश का बजट आने वाला है। तो मुझे ये लग रहा है कि ये नवंबर से लेकर फरवरी तक ये थोड़ा झूला झूला वाला टाइम चलेगा, ऊपर नीचे ऊपर नीचे। हो सकता है कि यू एस इलेक्शन अगर सही रहा, सब कुछ अच्छा हुआ, तो नवंबर से लेकर के फरवरी तक हो सकता है एक रैली देखने को फिर से मिले, लेकिन फरवरी में फिर से आपको डामाडोल सिचुएशन देखने को मिल सकता है because of budget. ठीक है, तो मेरे हिसाब से ऐसा मुझे लगता है कि अभी से लेकर के फरवरी तक थोड़ा सिचुएशन क्रिटिकल है। ठीक, अभी क्या करना है अभी लास्ट में बताऊंगा आगे, वो उस पर भी आते हैं, मुझे क्या लगता है वो भी हम शेयर करते हैं अभी। उसके अलावा एक और बड़ा रीजन यू एस इलेक्शन जो मैंने अभी बात करा। ठीक है, अब करना क्या है, ठीक है, रीजन समझ में आ गया, ये चीजें हैं, लेकिन हम करें क्या, आप ये तो बताओ। तो सर करना यह है कि करेक्शन किसी भी मार्केट में नॉर्मल होता है, किसी भी देश के स्टॉक मार्केट में करेक्शन एक नॉर्मल इवेंट है। जब भी स्टॉक या इंडेक्स ओवर वैल्यूड हो जाते हैं तो अपने आप को करेक्ट करते हैं, मतलब नीचे आते ही आते हैं, तो ये नॉर्मल चीज है, इससे ज्यादा डरने की जरूरत है नहीं। हालांकि इंडियन स्टॉक मार्केट का हाल ये है कि कई सारे एक्सपर्ट्स ये भी बता रहे थे कि अभी चूंकि ओवर वैल्यूड है, बहुत ज्यादा पीक पर है, तो दस से पंद्रह परसेंट करेक्शन आने की उम्मीद है, लेकिन ये दस से पंद्रह परसेंट करेक्शन एक झटके में नहीं आता है। अभी भी दस परसेंट के करेक्शन तक हम नहीं पहुंचे हैं। ठीक है, तो सवाल यह है कि दस से पंद्रह परसेंट आएगा कब, कब आएगा भैया, कब हमको पैसा इन्वेस्ट करने का मौका मिलेगा, क्या करें अभी निकालने क्या आता हूं। पिछले सोलह साल में निफ्टी फिफ्टी ने करीब उन्नीस बार करेक्शन दिए हैं दस परसेंट तक का, उन्नीस बार दस परसेंट तक का करेक्शन आया है पिछले सोलह साल में, समझिएगा ध्यान से, बड़ा काम का चीज है ये। उसके बाद वहीं बीस परसेंट से ज्यादा का गिरावट आप देखोगे सिर्फ आठ बार आया है पिछले सोलह साल में। और हमने जब एवरेज निकाला तो हमें समझ में आया कि लगभग आठ महीने लगते हैं निफ्टी को या किसी इंडेक्स को अपने बॉटम तक जाने में। कौन सा उसका बॉटम पॉइंट है, बॉटम प्राइस है, वहां तक पहुंचने में लगभग आठ महीने लग जाते हैं। लेकिन क्या इतना ही समय लगता है उसको वापस रिकवर करने में? नहीं, रिकवर तेजी से होती है। आप कोविड का टाइम देख सकते हो, उसको जितना समय अपने बॉटम तक जाने में लगा, हालांकि कोविड में बहुत जल्दी गया था, लेकिन उसका रिकवर, उसका रिकवरी, उससे जो वापस बढ़त आई वो बहुत तेज, बहुत तेजी में आई थी। ठीक है, और वही चीज मैंने यहां पर लिखी भी है। अब हमें क्या करना है, पहली चीज तो पैनिक सेलिंग नहीं करनी है। क्या करें भैया, हमारा पैसा पोर्टफोलियो नेगेटिव हो रहा है, हमारा पैसा घट रहा है, बेच दे क्या, सब बेच दे क्या, खा, नहीं नहीं, ऐसा नहीं करना, पैनिक सेलिंग नहीं करनी है। देखो अगर मेरी बात करो तो मैंने तो आज भी इन्वेस्ट करा है, अच्छा खासा इन्वेस्ट करा है, और भी मार्केट अगर डाउन होगा तो फिर मैं इन्वेस्ट करूंगा। तो मार्केट जब डाउन होता है और अगर आप लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर हो तो ये तो गुड न्यूज है सर, क्योंकि हमें पता है कि लॉन्ग टर्म में तो मार्केट बढ़ने वाला है, बढ़ना ही बढ़ना है। हाँ, अगर आप स्विंग ट्रेडर हो तो मैं कहूंगा इस समय थोड़ा बच के रहिए, थोड़ा दूर रहिए। आप स्कैल्पर हो, स्विंग ट्रेडर हो तो थोड़ा कुछ समय के लिए आप अभी दूर रहो, अभी मत करो ट्रेडिंग भैया। लेकिन लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर के लिए तो हमेशा ही अच्छा समय है। ठीक है, अपने पोर्टफोलियो को जरा रीलुकअप करो। आप अगर थोड़ा शिफ्टिंग वगैरह कर सकते हो। हो सकता है कई टाइम्स बहुत समय से आप किसी स्टॉक में या किसी सेक्टर में इन्वेस्ट करने का प्लान कर रहे थे, ऑलरेडी वो पीक पे था, प्राइस उसका बढ़ा हुआ था, आपको समझ आ नहीं रहा था कि करें कि ना करें, तो इस समय तो सारे गिरे हुए हैं। आपका कोई फेवरेट सेक्टर हो, आपका कोई फेवरेट स्टॉक हो, आपका कोई फेवरेट म्यूचुअल फंड हो, ये बेस्ट टाइम हो सकता है दोबारा सोचने का, ये बेस्ट टाइम हो सकता है उसमें इन्वेस्ट करने का, ठीक है। और अभी तक जिन लोगों ने स्टॉक इन्वेस्टमेंट वगैरह एस I P वगैरह शुरू नहीं करा, तो मुझे लगता है ये शायद सही समय हो सकता है इन्वेस्टमेंट स्टार्ट करने का। देखो, ये कभी ऐसा नहीं हो सकता कि आपको ये पता चल जाए कि सबसे लोएस्ट पॉइंट कौन सा है, वहां जाकर के चला जाए चला जाए मार्केट, उसके बाद मैं इन्वेस्टमेंट करूंगा। ये दुनिया में कोई नहीं बता सकता, चाहे प्राइस एक्शन हो, ऑप्शन चेन हो, मूविंग एवरेज हो, सब एक प्रेडिक्शन का काम कर सकता है। सब एक प्रेडिक्ट कर सकते हैं कि भैया ये लोएस्ट पॉइंट हो सकता है, लेकिन क्या लोएस्ट पॉइंट वही है कि दुनिया में कोई नहीं बता सकता। तो दुनिया में किसी को जब पता ही नहीं है कि भैया लोएस्ट पॉइंट कौन सा हो सकता है, तो हम काहे को वेट करें कि जब लोएस्ट पे आएगा तब हम इन्वेस्टमेंट शुरू करेंगे, तब एस I P शुरू करेंगे। वो बेवकूफ़ी वाली बात है। बेहतर यही कि जब जब मार्केट गिरता है हम थोड़ा थोड़ा इन्वेस्टमेंट शुरू कर सकते हैं, और गिरेगा अपना थोड़ा और इन्वेस्ट करेंगे, और गिरेगा और अपना इन्वेस्ट शुरू करेंगे। लेकिन सही स्टॉक जरूर होना चाहिए, सही म्यूचुअल फंड होना चाहिए, सही ई टी एफ, आपका जो भी फंड है जिधर भी इन्वेस्ट करना है अपना, आपका कोई फाइनेंशियल एडवाइजर हो तो उनसे सलाह लीजिए और सही चीज़ों को जांच परख करके जरूर इन्वेस्टमेंट कीजिए। जब डाउन मार्केट होता है तो लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर के लिए ये गुड न्यूज़ है, ये गुड टाइम है लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर के लिए। ट्रेडर के लिए घबराने वाली बस जरूर है, ट्रेडर भैया दूर रहो।